खमा गणिसा welcome back to Swad aur Sehat. तो आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ रेसिपी dahi tadka की। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही आसान है रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक पैन में मैं ले रही हूँ तीन चार चम्मच सरसों का तेल। आप रिफाइंड तेल भी यूज़ कर सकते हो। तेल गर्म होने पर मैंने इसमें आधा चम्मच जीरा डाला है और आधा चम्मच राई डाली है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लहसुन डाला है। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है। तीन चार मैंने साबुत लाल मिर्च डाली है इसमें। थोड़े से करी लीव्स डालेंगे। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हमें भूनना है तो प्याज को सॉफ्ट होने तक, थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने तक भून लेंगे। तो यहाँ देखिए प्याज हमारा भून चुका है, कलर इसका थोड़ा ब्राउन हो गया है। तो अब इसके अंदर बाकी के मसाले ऐड करेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ टेस्ट के हिसाब से नमक, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें डाला है लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा एक दो चम्मच पानी डाल देंगे और अब मिक्स करके मसाले को तीन चार मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। मसाला यहाँ पर भून चुका है। अब जब मसाला भून जाए तो गैस की फ्लेम को आप एकदम लो कर दें। और अब इसके अंदर मैंने एक कटोरी दही लिया है। दही को अच्छे से फेंट लेंगे और फेंट लेने के बाद में दही को हमें मसाले में ऐड कर देना है। पर यहाँ पर ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम को एकदम लो रखना है। अगर आप गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे तो जो दही है वो फटने लगता है। तो मैंने फ्लेम को एकदम लो करके रखा हुआ है और बस मसाले को दही में मिक्स ही करना है। उसके बाद में गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। तो यहाँ गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है और इसमें अब मैं डाल रही हूँ खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो दही को डालने के बाद में हमें पकाना नहीं है, बस गैस को जस्ट बंद कर देना है दही को डाल करके और मसाले में मिक्स करके। और अभी आप देख रहे हैं ये थोड़ा सा पतला है क्योंकि अभी मसाला गर्म था तो दही थोड़ा पतला हो जाता है। जैसे ही ये थोड़ा ठंडा होगा दही थोड़ा सा थिक हो जाएगा। तो हमारा गर्मा गर्म dahi tadka बनकर के तैयार हो चुका है। चलिए इसको सर्व करते हैं। तो मैंने इसको थोड़ा सा ठंडा कर लिया था और ठंडा करने के बाद में आप देख सकते हो ये थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है और तेल भी इसका सेपरेट हो चुका है। तो बहुत ही आसान सी रेसिपी है। जब कभी आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि क्या सब्जी बनाएं तो आप ये वाला dahi tadka यूज़ कीजिएगा। कई बार होता है घर में सब्जी लाई हुई नहीं होती है या कुछ समझ नहीं आ रहा होता है कि क्या सब्जी बनानी है, तो ये वाली जो रेसिपी है ये उस टाइम के लिए बहुत ही कारगर है, बहुत आसान सी रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे। तब तक के लिए बाय, स्टे कनेक्टेड, खमा।